Hello friend, welcome back my YouTube channel Roshani ki pathshala daily current affair की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज 28 दिसंबर है। 28 दिसंबर से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है मैं लेकर आई हूँ आपके लिए, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है कि इस नौसैनिक जहाज को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा आईएनएस इम्फाल को। 26 दिसंबर को भारतीय नौसेना की क्षमता को बढ़ावा देने के लिए मुंबई डॉकयार्ड में आईएनएस इम्फाल को शामिल किया गया है। इस कार्यक्रम में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह मौजूद रहे हैं। आईएनएस इम्फाल सतह से सतह पर मार करने वाली 8 बराक, 16 BrahMos antiship missile, surveillance radar, छिहत्तर M M rapid mount gun, anti submarine torpedo से लैस है। यानी कि ये सारे जो है प्रॉपर्टीज हैं आईएनएस इम्फाल में। ठीक है, मणिपुर की राजधानी इम्फाल के नाम पर जो है रखा गया है इसका नाम। आईएनएस इम्फाल पहला वॉरशिप है जिस जिसका नाम जो है नॉर्थ ईस्ट के एक शहर पर रखा गया है। और इम्फाल की आधारशिला 19 मई 2017 को की गई थी और मुंबई स्थित shipyard Mazagon dock ship builders limited ने इम्फाल को बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूएस सस्टेनेबिलिटी रैंकिंग 2024 में दिल्ली विश्वविद्यालय कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 120वां स्थान है विश्व भर में। दिल्ली विश्वविद्यालय क्यूएस सस्टेनेबिलिटी रैंकिंग 2024 में विश्व भर में 120वां स्थान प्राप्त किया है। 2024 में पंचानवे देशों में देशों के एक सौ, एक हजार तीन सौ संतानवे संस्थानों को शामिल किया गया है और दिल्ली विश्वविद्यालय ने रैंकिंग में 100 में से कितना 73.4% अंक प्राप्त किए हैं दिल्ली विश्वविद्यालय ने। ऐसा पहली बार ऐसा हुआ है जब शीर्ष 200 रैंकों में कोई भी भारतीय यूनिवर्सिटी नहीं शामिल हुई है। ठीक है, और ये जो है पहली बार हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में किस दिन को तबला दिवस घोषित किया है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर को मध्य प्रदेश में ग्वालियर किले में 1500 तबला वादकों ने एक साथ तबले का तबले पर थाप देकर जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। सीएम मोहन यादव ने मध्य प्रदेश में हर साल 25 दिसंबर को तबला दिवस मनाने का ऐलान किया है। तानसेन सम्मान पंडित गणपति भट्ट हसनगी को प्रदान किया गया है। उज्जैन की संस्था मालवा लोक कला उज्जैन को राज राजा मानसिंह तोमर सम्मान से प्रदान किया गया है। मध्य प्रदेश की कुछ बेसिक जानकारी हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश यानी कि भारत के बीच में स्थित है और इसका गठन जो है 1 नवंबर 1956 को किया गया था। राजधानी भोपाल है, जिलों की संख्या 55 है। राज्यसभा राज्यपाल जो है मूंगभाई सी पटेल हैं वर्तमान में और मुख्यमंत्री मोहन यादव हैं। विधानसभा की दो सौ सीट, दो सौ तीस सीटें हैं और राज्यसभा की 11 सीटें, लोकसभा की 29 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए टेली नए टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 के किसको जो है द्वारा मंजूरी दी गई है? तो नए टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 को राष्ट्रपति द्वारा जो है मंजूरी दी गई है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नए टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 को मंजूरी दे दी गई है और जिसमें जिसके बाद जो है यह एक कानून बन गया है। ये कानून जो है 138 साल पुराने भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम अठारह को बदलेगा। इसके अलावा the Indian wireless telegraph act 1933 की भी यह बिल जगह लेगा। तो ये जो है ट्राई यानी कि टी आर ए आई एक्ट उन्नीस को भी संशोधित करने वाला है। नए टेलीकम्युनिकेशन बिल के प्रमुख प्रावधान की अगर हम बात करें तो फर्जी सिम लेने पर तीन साल जेल और 50 लाख तक जुर्माने का प्रावधान है। टेलीकॉम टेलीकॉम कंपनियों को उपभोक्ताओं को सिम कार्ड जारी करने से पहले अनिवार्य रूप से बायोमेट्रिक पहचान करने को कहा जाएगा। अब जो है सिम कार्ड जैसे ही मतलब कि अगर आप सिम कार्ड लेंगे तो जब है बायोमेट्रिक पहचान करना ज़रूरी है। और ये कानून सरकार को राष्ट्रीय सुरक्षा कारणों से किसी भी टेलीकॉम सर्विस या नेटवर्क के टेक ओवर मैनेजमेंट या उसे सस्पेंड करने की अनुमति देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विश्वविद्यालय में एक हजार चालीस स्वतंत्रता सेनानियों ने नाम वाली एक श्रद्धांजलि दीवार बनाई जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में बनाई जाएगी। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली की कमेटी ने कैंपस में 1040 स्वतंत्रता सेनानियों के नाम वाली एक श्रद्धांजलि दीवार की निर्माण की घोषणा की है और इसका उद्देश्य है स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में युवा पीढ़ी के बीच जागरूकता फैलाना है। इसमें भारत माता की मूर्ति के साथ संगमरमर ग्रेनाइट पट्टिकाओं पर जो है स्वतंत्रता सेनानियों के नाम उकेरे जाएंगे। दीवार के साथ 100 फीट ऊंचा तिरंगा भी लगाया जाएगा। जेएनयू की स्थापना जो है 22 अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को नई दिल्ली में हुई थी और वर्तमान में जेएनयू की कुलपति शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। वही जो है जेएनयू की पहली महिला कुलपति हैं। और यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी कि यूजीसी जो है, अगर हम बात करें तो यूजीसी विश्वविद्यालय को मान्यता देता है। यूजीसी की संस्था 1956 में की गई थी। वर्तमान में अध्यक्ष एम जगदीश कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में गिग श्रमिकों को पाँच लाख रुपए का दुर्घटना बीमा प्रदान किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना में।
तेलंगाना के मुख्यमंत्री ए रेवंत रेड्डी ने गिग श्रमिकों को सरकार की ओर से पाँच लाख रुपए का दुर्घटना बीमा प्रदान करने की घोषणा की है। यह राज्य सरकार भोजन वितरण, कैब और ऑटो रिक्शा चलाने वाले इत्यादि जैसे गिग श्रमिकों के लिए एक महत्वपूर्ण घोषणा है। काम के बदले भुगतान के आधार पर रखे गए कर्मचारियों को गिग श्रमिक कहा गया है। तेलंगाना के बेसिक नॉलेज के बारे में हम डिस्कस करें तो वर्तमान इसकी स्थापना जो है 2 जून 2014 को हुई थी। राजधानी है हैदराबाद तेलंगाना की और राज्यपाल तमिलिसाई सौंदरराजन है। मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी हैं। विधान परिषद की सीटें जो है 40 सीटें हैं और विधानसभा की 119 सीटें हैं। राज्यसभा की 7 सीटें हैं, लोकसभा की 17 सीटें हैं। पोंग बांध वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है जिस हाल ही में वर्तमान संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जो है हिमाचल प्रदेश में स्थित है। केंद्रीय पर्यावरण और वन मंत्रालय ने हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में पोंग बांध वन्यजीव अभयारण्य की सीमाओं से लगे हुए एक किलोमीटर के क्षेत्र को पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया है। पोंग बांध झील वन्यजीव अभयारण्य की अगर हम बात करें तो इसका स्थान जो है कहाँ पर स्थान है? कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसे जो है 1975 में व्यास नदी पर बनाया गया था और इस पोंग इसे जो है पोंग जलाशय या महाराणा प्रताप सागर भी कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था। नवंबर 2002 में इसे रामसर स्थल घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सेवा का शुभारंभ किसने किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बटुकेश्वर आगरा से आगरा से मथुरा पहली अंतर जिला हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत की है। यह आगरा और मथुरा के बीच पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय करेगी। कंपनी जो है निरीक्षण उड़ान भरने के बाद 28 दिसंबर से पर्यटकों के लिए यह सेवा शुरू करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीएसई लिमिटेड के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रमोद अग्रवाल बने हैं। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि एसईबीआई के कोल इंडिया के पूर्व प्रमुख प्रमोद अग्रवाल को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष के रूप में जो है नियुक्ति को मंजूरी दी गई है और वर्तमान में अध्यक्ष एस एस मुद्रा का कार्यकाल जो है 26 जनवरी 2024 को समाप्त हो रहा है, यानी कि एस एस मुद्रा का स्थान लेने वाले हैं प्रमोद अग्रवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेडटेक मित्र पहल की शुरुआत किसने की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर मनसुख मांडविया ने की है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने वर्चुअल माध्यम से मेडटेक मित्र की शुरुआत की है। मेडटेक मित्र भारत में उभरते उद्यमियों और अन्वेषकों के लिए एक मंच के रूप में कार्य करेगा।
तो अब बारी है रिवाइज करने की। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए डेली करंट अफेयर के साथ जो है डेली पिछले करंट अफेयर को रिवाइज किया जाता है, साथ ही एडिशनल gk भी प्रोवाइड किया जाता है जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको जो है आसानी से याद हो जाता है। पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, किस राज्य में संस्कृति उत्सव शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है। प्रथम दिव्यांग खेल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का खिताब किसे मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सुमित अंतिल को मिला है। सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो सुशासन दिवस जो है प्रतिवर्ष 25 दिसंबर को मनाया जाता है। ई जागृति पोर्टल और राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन 2.0 का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पीयूष गोयल ने किया है। साहित्य और कला के क्षेत्र में यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का ग्रेट अरब माइंड्स अवार्ड का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वासिनी लारेडस ने जीता है। विंटर कार्निवल किस राज्य में शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में शुरू हुआ है। संसद में पारित विधेयक में इंडियन पीनल कोड यानी कि आईपीसी को खत्म करके किस संहिता को लागू करने का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय न्याय संहिता को लागू किया जाएगा। सरकार द्वारा आरक्षण के लिए विकलांगता श्रेणी श्रेणियों की संख्या जो है तीन थी, उसे बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? पांच कर दी गई है। पचासीवां बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चिराग सेन ने जीता है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित दूसरे मलेरिया वैक्सीन को किसने प्री क्वालिफाइड कर दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ ने प्री क्वालिफाइड किया है। अब बारी है एडिशनल gk की। आज के एडिशनल gk में हम देखेंगे 2023 के प्रमुख सूचकांक के बारे में और कौन सा स्थान रहा है भारत का, ये हम देखने वाले हैं। तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत का सातवां स्थान है। हेनले पासवर्ड इंडेक्स 2023 में अस्सीवां स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में एक सौ इकसठ स्थान है और विश्व प्रसन्नता सूचकांक 2023 में एक सौ छब्बीसवां स्थान है। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 में सड़सठवां स्थान है और चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में 108वां स्थान है। Q S world university ranking 2024 में आईआईटी बॉम्बे एक सौ उनचासवां स्थान है और ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में जो है सैंतीसवां स्थान है। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर। साथ ही आज हमने एडिशनल gk में प्रमुख सूचकांक के बारे में, इंडेक्स इंडेक्स के बारे में हमने पढ़ा है 2023 के, जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान था, तो क्या बोलेगा आप, सातवां स्थान आप टिक करेंगे। ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप नोट डाउन कर सकते हैं, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज का क्लास कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। ऐसे ही daily current affairs के क्वेश्चन आंसर देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट gk क्वेश्चन के साथ।